आप देख रही हैं love with astrology कहते हैं कि अच्छे मुबाइल में अच्छी फोटो आती है वीडियो बढ़िया बनता है कहते हैं कि भई मुबाइल में अच्छी कम्पनी का सिंपड़ा हो तो बात हो जाती है ऐसा क्या करें कि प्यार से बात हो जाए प्यार बात करने लगे रिलेशन बेहतर हो जाए रिस्ता मधुर बन जाए संबंद ठीक हो जाए और ये सब कुछ गारंटी वोरंटी के साथ हो जाए अगर तो रिस्ता ठीक हो जाए संबंद सुधर जाए शादी बच जाए परिवार बेहतर हो जाए ये सब कुछ गारंटी वारंटी के साथ हो जाए तो और इसके लिए कुछ बहुत बड़ा उपाय नहीं करना पड़े सिर्फ कुछ छोटा सा कर लेना पड़े आपको अपनी पॉकेट में यानि दिल के पास ये सामान रख लेना है सामान आपने दिल के पास रखेंगे अपनी पॉकेट में रखेंगे असर उधर होगा कुछ ही पलों में बेचैनी इस कदर बढ़ जाएगी कि आपके पीछे पीछे भागेंगे आप से बात किये बगर रह नहीं पाएंगे आप ही होंगे उनके जहन में सिर्फ और सिर्फ तुम्हारे प्यार में पागल जानी विशनेशन आप दीख रहे हैं लाव विद इस्ट्रॉलिजी नवश्कार मैं हूँ आचारी सती सबस्ति आपका बहुत स्वागत करता हूँ लव विद इस्ट्रॉल्जी में आपके अपने जीवन को सर्वसेश किया जाता है प्यार भरा जाता है रिस्तों को मदूर बनाया जाता है सम्मंदों को ठीक किया जाता है जादी सुदालाइब को अच्छा किया जाता है पारिवारिक विवस्थाओं को मजबूत कर आपको नवीन रास्ते बताया जाता है यहाँ पर शादी के पहले और शादी के बाद की हर समस्या का समाधान किया जाता है आपको जिदाया जाता है रिस्तों में तूटे हुए बिछडे हुए दिलों को जोडा जाता है जो रिष्टे पूरी तरह से बरबाद हो चुके थे खतम हो चुके थे नस्ट हो चुके थे उनको रेपैर करके आपके अनकूल बनाया जाता है इन सब चीजों को करने जहां किया जाता है सिंस्थान का राम लविद अस्टॉल जी है यहां गीता बेद पुरान शास्त्रों उपनिश्दों का सार बताया जाता है बड़े-बड़े गरंतू की निचोड कर बाते छोटे-छोटे रूप में आपके सामने परोसी जाती है जो शास्त्रों मेरी सिमनियों ने गंभीर बात कर सकता है वो शिशे तो कर सकता है दुनिया के हर अस्पिटाल में कुछ परसेंट लोग हो सकता है अपना जीवन ट्याग देते हो अपने जीवन को बचाने अक्षम होते होंगे लेकिन इस बात में कोई संदेय है नहीं हाउस्पिटल में बहुत बड़ी संख्याब लोग ठ आज मैं कह रहा हूँ कि पॉकेट में यह वस्तु रखनी है पॉकेट आपके लिप साइड में होता है दिल की जगे पर होता है पॉकेट यहां बनाने की पीछे पूरा का पूरा तिलिश्म है उन सब तिलिश्म की बात हैं फिर कभी कर लेंगे आज तो हम कह रहें कि दिल के पास यह वस्तु रखो अपने पॉकेट में यह वस्तु रखो ऐसा करने से उधर दिल में घंती बजेगी और कुछ शन के बाद तुभारे मुबाइल की भी घंती बजेगी यह सब कुछ कैसे होगा वह पूरा का पूरा बिशलेशन बता रहा हूं उसके पहले एक अनुभव दिल मेरे लिए पता नहीं पहले क्या चलता था क्या नहीं बट अब आपके आश्रवाद से उनके दिल में मेरी जगा बन गई है पस गुरुजी आपका आश्रवाद हम पर यह बना रहे हम आपको यही निवेदिन करते हैं कि आप सदय हमारे पर आश्रवाद बनाएं रखी बहुत बहुत धन्यबाद, बहुत बहुत आश्रवाद, परमात्माश्यों आपको प्रसन करें, आनम्त करें, आपकी हर इक्षाओं की पूर्ती करें पॉकेट ही क्यों चुनते हैं? और हाँ, पॉकेट के पास मुबाइल मत रखना, कुछ गरी कलर चीज़े मत रखना, खराब चीज़े मत रखना, ऐसा भी बोलते हैं लोग क्यों? क्योंकि यहीं पर दिल के अंदर जाने का रास्ता है, कि एक ऐसा संसर है यहाँ पर, जो किसी भी चीज़ को जल्दी से खीच लेता है अपने अंदर आपकर चानकर बहुत अच्छा लगेगा, सब कौन से माइंड वोक करता है, जो तुम सोचते हो, जिस परकार तुम चिंतन करते हो, जिस परकार से तुमारी सोचने की प्रणाली है, वैसा तुमारे साथ होने लगता है ज्यादा तर उन लोगों को दुख ज्यादा मिलता है, जो अपने को हमेशा दुखी महसूस कराता है जो लोग अपने आपको बेचारा और जीन हीन पता नहीं दीन हीन क्या-क्या अपने आपको महसूस कराने की कोशिश करते रहते दूसरों के नजर में वो इनसान हमेशा दुखी रहते हैं क्यों? चुकि वो प्रकरति को आदेश दे रहे हैं कि मुझे ऐसा ही रहना है अपने को दैननिता में, अपने को दीन हीनता में, अपने को उदास, निरास, परेशान और दुखी बताना या दिखाना या रहना ऐसा करने से प्रकरति में एक आदेश जाता है जिससे तुम वैसे ही हो जाते हो पहली बात दूसरा, ज्यादा तर लोग अपने सुभाओं और अपने बिक्तित्प से वही आउडर करते हैं जो उनको मिल रहा होता और फिर कहते हैं यह जाते नहीं क्रोध, एंजाइटी, अभिश्वास, अनिद्रा, यह सब चीज़ें उनके अंदर हैं वही बाहर जाती हैं फिर वही वापस फिर आती हैं क्यों जो किददा आती पृति ग्रहना आती नान्य थैसा प्रसीदती बही जो कुछ तुम बोते हो जो तुम कर रहे हो वो सब तुम्हें वापस मिलता है आपको एक बात पता है आप जिस वस्तू का ध्यान जादा रखते हो वो वस्तू आपके लिए बहूत लाबकारी हो जाते हैं जैसे कोई विक्ति अपने बालों का बहुत ध्यान रखे तो जादा तर लोग उसे बोलने वाले मिल जाते हैं कि या आपके बाल बड़ अब सुन्दर लग रहे हैं लोग अपनी स्कीन का, अपनी सुंदरता का, अपनी ब्यूटी का, अपने स्रंगार का ध्यान रखते हैं, तो लोग ये बोलने वाले मिल जाते हैं कि भाई तुम बहुत संदर हो, यानि प्रकरती आपको वापस देने लगती है चारों तरफ से ये बात कि भाई तुम बहुत स तुम प्यार का ध्यान रखने का मतलब व्यक्ति विशेश से नहीं है तुम्हारे अपने फीलिंग वाले प्यार की बात कर रहा हूं उसका ध्यान रखो फिर वो प्यार तुम्हारे प्यार की प्यार की फीलिंग का ध्यान रखेगा जैसे ही दोने कनेक्ट हो जाएंगे वैसे तुम्हें को जाओगे कि तिलिस में वैसे गंभीर बहुत नहीं है बहुत गहरी बात नहीं है लेकिन समझ जाए तो बहुत जल्दी से समझ आएगी और जुसे नहीं समझ में आता हूं से तो कोई समझा सकता है तुलशी बाबा ने जब लिखा था करूम प्रधानू करूम प्रधानू बिश्वरची राखा जो जसकरही सोतस फलुचाखा जब लिखा होगा तो बड़ा चिंतन किया होगा इस पर कार्मिक अकाउंट के आधार पर जो भी तुम करते हो उसके आधार पर तुम प्रधिकों आदेश दे रहे हो तुम्हें यहीं चाहिए तो घुम्पिर के तुम्हें मिल गयाता है उदाशींता निरासा हताशा ऐसा ही होगा बोलने वाले लोग बोलते हैं अब तो पता हैं मेरा फोन नहीं उठाया ना पक्का यहीं होगा उठाएंगे थोड़ी जब आप मिलेगा थोड़ी ऐसा होगा थोड़ी मतलब तुम यह करकर के नहीं होने वाला भी भाया तुम करवाई लोगे और करवाओगे भी क्या अच्छा नहीं बुरा वाला सकारात्मक चिंतन भी तो कर सकते हो इस बार तो हो ही जाएगा तुम सोचते हो सायद हो जाएगा इसलिए नहीं होता तुम सोचो हो ही जाएगा तो हो जाएगा 95% प्लस वाले पता हूँ कौन लोग है बड़े खुश है ये लोग तुवारे बीश में बहुत बड़ी संख्या है ये कौन लोग पता है ये वही सब है जो जिनको गुरुजी की हर बात आखे बंद करके दिखाई पड़ती है मुझे कोई कुछ कोई कह रहा थ तो है सत्य नहीं हो सकता है ये सत्य नहीं है लेकिन धर्म ही सत्य है इसको तो मानना पड़ेगा तो शिवाबा लिखते हैं धर्म नदूसर सत्य समाना आगम नीगम पुरान बखाना आगम नीगम पुरान कहते हैं हम कोन कह रहे है बहुत कंभीता से चंद दिन करो प्यार पाने के लिए उपाए आवश्यक है कोई संदे है नहीं पर तुम्हारी तैयारी उससे भी जादा जरूनी है विश्य में भगवान है प्यार कहने दीजे लब गुरू कुछ परक नहीं ने बढ़ता जी है हम यस आयाम प्यार अगर भगवान है तो कोई तुम्हीं भगवान गुरू कि इतना अच्छा है न उसके संदेह क्या है जिनने नहीं पता है वह बढ़ते हैं हमें पता है न हम क्या कर रहे हैं हम उन रोते हुई लोगों को हसाते हैं हम टूटते हुई रिस्तों को बचाते हैं हम टूटते विखरते परिवारों को एक करते हैं सास बहु को एक करते हैं, नंद और भोजाई को एक करते हैं, देवरानी जिठानी को एक करते हैं, पती पत्नी को एक करते हैं, प्रेवी प्रेमिका को एक करते हैं, मा बेटे को एक करते हैं, बेटी और मा को एक करते हैं, ऐसे कितने ही रिस्ते हैं, हम तो रिस्तों को शुधार में रखिये आपके हर रिस्ते पर फरक पड़ेगा जिसके नाम से रखोगे जिसके को कहके रखोगे उस पर सीधा फरक पड़ेगा और पता है कुछ ही शडों में भूचाल आएगा मुचाल पर हमसे सब सकारात्मक होते हैं हमारा कोई भी उपाये डिफेक्टिव नहीं है साइड इफेक्ट नहीं है हमारे किसी भी उपाये में किसी बिरकार की नकारात्मकता नहीं है इसमें किसी भी बिरकार का प्रबल तंतर नहीं है ऐसा तंतर नहीं जो निकुसान दायक हो वो बुल्ला मुल्वी तांतरिक मांतरिक वाली चीज़ें यहां नहीं होते हैं। यहां सर्फ साथ्विक तरीके से भगबत करपा से शुरी करपा से काम होता है। इसलिए बिश्व का सरवस्रेश्ट संस्थान है यह और कोई खारण नहीं। तो यह वस्तु आपके आसपास बहुत आराम से मिलनी की विवस्ता है। आपको करना क्या है? आपको करना यह है एक लाल या पीला कोई भी कपड़े का एक छोटा सा पॉकेट बना लिजिए तीन अंगुल चार अंगुल का वह छोटा सा जो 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 पॉकेट के अदर आराम से आ जाए। और इसको कच्चे दूद से धुली वही सौफ अंदर डाल दीजिए। संभव हो, मिल सके तो गौमूत्र के कुछ भूंजरू डाल दीजिए उस सौफ में और उसे सुखा दीजिए। फिर उसे पॉकेट में रखिए। पॉकेट में रखने का दिन होगा सुकरवार, गुरुवार, सोमवार, रभिवार। सिर्फ और सिर्फ नहीं रखना है तो कौन से दिन मंगल और सनिवार। ये दो दिन चोड़ करके बागे किसी दिन रख सकते हैं। और कोशिश करना इसको लंबे समय तक रखो। पंदरा दिन के अंतराल में इसे चेंज किया जा सकता है। काम तो तुम्हारा कुछ छड़ों में ही हो जाएगा लेकिन इसके अनदर बहुत फायदे है। क्या-क्या फायदे है। हेल्थ ठीक रहती है। हार्ड टैक नहीं आता। दिल की बीमारियां नहीं होती। किसी भी प्रकार की हड़ीयों की प्रबलम नहीं होती। बुरी ट्रंगें आपके आसपास नहीं आती। चाहे मुबाईल के ओओ चाहे कोई भी हो। कोई भी आप पर तंतरमंत्र नहीं कर पाता। बुरी चीजे आपकी तरफ आने किसे पहले हजार बार सूचती है। हिल्ट, स्वास मसाले सारे के सहरे स्वाद अलग अलग अपनी बात करने लगता है यानि खूबियां बढ़ा देती है सौफ मुख में डाले तो दुरगंद खत्म करके सुगंधी बढ़ाती है भोजन में डाले तो श्वाद बढ़ाती अलग-अलग मसालों का टेस्ट आने लगता है आपके जव्याद करूँ सौफ के बड़े प्रयोग है सौफ के पहले भी हमने कुछ प्रयोग बता है हर बार लाखो लोग लाभान भी तुए इस बार फिर आपको परोस रहा हो इसे बड़े मन से बड़ी शद्धासे करना पुरे बिस्पास के साथ करना भगवान आपका खल्याण करे गुरु आदेश की आफशकता definitely हर उपाय में होती है कभी मैं कहूं नहीं कहूं पर उसके बगेर हमारा कोई काम नहीं करता उपाय क्यों? चुकि आप गलत प्रयोग न कर ले कहीं दुरुपयोग न हो जाए उपाय का इसलिए उसे केलित करके रखता हूँ हमारा कोई भी उपाय तब ही काम करता है जब आपके पास कुछ वादेश कोई उपाय काम नहीं करेगा खुब खुश रो, खुब मुस्क्राओ, खुब सुन्दर्वनों संदेवी, ओम नवस्वाइ